बहुत ही बेहतरीन बेहतरीन मूवमेंट दिए हैं एंड काफ़ी मज़ा आया है। आज का जो प्रॉफिट है बहुत ही बेहतरीन बेहतरीन प्रॉफिट आज हमने ट्रेड में ट्रेड भी दिया था, काफ़ी अच्छे अच्छे ट्रेड दिए banknifty में, ठीक है। उसके बाद हमारा लाइव बंद हो गया, बट उसके बाद भी हमने एक और ट्रेड लिया था, पुट ही लिया था, उसमें भी काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हुआ था। फिर नीचे के लेवल से कॉल भी लिए थे, उसमें भी काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हुआ। तो आज मार्केट ने इतने अच्छे अच्छे मूवमेंट किए हैं, क्या बताएं आपको। यहाँ पे आ जाते हैं हम चार्ट पे और हम आपको थोड़ा सा price action के बारे में बताते हैं एंड कल की एनालिसिस के बारे में बताते हैं। यहाँ पे हम ऑल ड्राइंग्स को रिमूव कर लेते हैं, चलिए। And price action, price action क्या है? जो प्राइस जो एक्शन करता है उसी को हम लोग price action कहते हैं। सबसे पहले हम समझते हैं कि price action होता क्या है। तो प्राइस जो एक्शन करता है ना उसी को हम लोग price action कहते हैं। यहाँ पे बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको बहुत ही अच्छे से पता है price action के बारे में एंड वो price action का यूज करके काफ़ी अच्छे से ट्रेड करते हैं। बट बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिनको price action के बारे में कुछ भी नहीं पता है और वो price action का यूज नहीं करते हैं, वो इंडिकेटर के पीछे पड़े हुए हैं। बट मैं आपको बता दूं दोस्तों कि आप लोग कभी भी इंडिकेटर का यूज मत कीजिएगा। हाँ, मैं मानता हूं ऐसा नहीं है कि इंडिकेटर आपको हमेशा लॉस ही देगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इंडिकेटर भी आपको प्रॉफिट देगा, बिल्कुल देगा। बट एक चीज समझ जाइएगा, इंडिकेटर आपको इंडिकेट करेगा, इंडिकेटर जो है आपको पीछे एंट्री देगा, लेकिन जो price action है वो आपको सबसे पहले एंट्री देगा। और price action में आपको हैमर मतलब कैंडलस्टिक पैटर्न वो आपको सबसे पहले एंट्री देगा। price action में भी जो कैंडलस्टिक पैटर्न होते हैं, यहाँ पे कितने लोग हैं जिनको कैंडलस्टिक पैटर्न के बारे में पता है, सभी लोग बताइएगा यहाँ पे। तो प्रॉपर नहीं पता है तो एक काम कीजिएगा, हमारे चैनल पे बहुत सारे वीडियो है कैंडलस्टिक पैटर्न के ऊपर, उस वीडियो को देखिएगा, सीखिएगा, समझिएगा, कैंडलस्टिक पैटर्न के बारे में पता लग जाएगा, ठीक है। ग्रुप में मैं आज लिंक डालता हूं, ठीक है। तो कैंडलस्टिक देखिए, price action में आपको सबसे पहले जो एंट्री देगा वो देगा कैंडलस्टिक पैटर्न। देखिए यहाँ पे ये हैमर बना, ठीक है, ये हैमर आपको दिख रहा है, ये हैमर आपको दिख रहा है, तो ये हैमर आपको सबसे पहले एंट्री देगा। यहाँ पे चीजें बताता हूँ, यहाँ पे चीजें बताता हूँ, बहुत सारी चीजें बताता हूँ, ठीक है। यहाँ पे कितने लोगों ने एंट्री लिया जिसकी वजह से बाइंग आया मार्केट में, ठीक है। यहाँ से एक ट्रेंड लाइन चल रहा था, ठीक है, ये चल रहा है ट्रेंड लाइन, ये आपको एक डब्लू दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत सारे लोग क्या किए होंगे, इस डब्लू के ब्रेकआउट पे बाइंग किए होंगे, हैमर कैंडलस्टिक पैटर्न को देख करके बाइंग किए होंगे और इस ट्रेंड लाइन के ब्रेकआउट पे बाइंग किए होंगे, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर एंट्री कौन दिया, डब्लू पैटर्न, या फिर ये ट्रेल लाइन, या फिर ये हैमर कैंडलस्टिक। हाँ, तो कैंडलस्टिक पैटर्न जो है ना आपको सबसे पहले एंट्री देगा। सबसे पहले जो एंट्री देगा वो आपको हैमर कैंडलस्टिक पैटर्न देगा, हैमर कैंडलस्टिक नहीं। वो शूटिंग स्टार भी हो सकता है, वो इवनिंग स्टार भी हो सकता है, वो मॉर्निंग स्टार भी हो सकता है, वो एंगल्फिंग कैंडल भी हो सकता है, इनसाइड कैंडल भी हो सकता है। तो सबसे पहले जो आपको देगा वो कैंडलस्टिक पैटर्न सबसे पहले आपको हमेशा एंट्री देगा। तो थोड़ा सा कैंडलस्टिक पैटर्न को बारे में सब अच्छे से जानिएगा, सीखिएगा, समझिएगा। हमने चैनल पे काफ़ी अच्छे से वीडियो उसके बारे में बना करके डाले हुए हैं, उस वीडियो को देखिएगा, हाँ ठीक है। उस वीडियो को हमने इतने अच्छे से बना के डाले हैं कि उसका पोजीशन कहाँ होना चाहिए, सभी बहुत ही बेहतरीन तरीके से हमने बता करके वीडियो को डाला है, तो आप उस वीडियो को देख लीजिएगा, ठीक है। अब price action के बारे में बात कर लेते हैं। तो price action जो काम करता है, प्राइस जो एक्शन करता है उसी को price action कहते हैं। सिंपल सा यही लॉजिक है। मार्केट में दो चीजें होता है, एक सपोर्ट होता है, एक रेजिस्टेंस होता है, और इसी सपोर्ट रेजिस्टेंस को फॉलो करके प्राइस मूव करता है और उसी को हम लोग price action कहते हैं। ये सपोर्ट है, जैसे कि यहाँ पे ये देखिए, ये सपोर्ट है, ये दिख रहा है आपको सपोर्ट, ये वाला सपोर्ट आपको दिख रहा है, यस एंड नो एवरीवन, ठीक है। तो इसी सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को फॉलो करता है, इसी को हम लोग price action कहते हैं। ये हमें रेजिस्टेंस है, ये हमारा रेजिस्टेंस है, ये हमारा रेजिस्टेंस है, ठीक है। तो ये जो रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट को फॉलो करता है प्राइस, उसी को हम लोग price action कहते हैं। यहाँ पे रेजिस्टेंस था, मार्केट नीचे आया, यहाँ पे सपोर्ट लेकर के मार्केट ऊपर गया था, ठीक है। जब अगेन मार्केट इस लेवल के आसपास गया, मार्केट ने फिर से यहाँ पे सेलिंग दिखाया, ठीक है। तो ये क्या हुआ, ये हमारा price action हुआ। क्या हुआ कि मार्केट ऊपर से नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर ऊपर से नीचे आ गया, तो ये हमारा क्या हो गया, price action. प्राइस कभी भी इस तरह से मूव नहीं करेगा, ठीक है। आपका प्राइस कभी भी इस तरह से मूव नहीं करेगा। प्राइस एक एक्शन करता है कुछ इस तरह से, एक लोअर हाई लोअर हाई बना करके कुछ इस तरह से मूव करता है जब मार्केट को नीचे आना होता है, एंड जब भी मार्केट को ऊपर जाना होता है तो कुछ इस तरह से प्राइस मूव करता है एंड मार्केट ऊपर जाता है, ठीक है। कभी भी प्राइस आप नहीं देखे होंगे कि मार्केट इस तरह से चला है या फिर कभी इस तरह से गिरा है, ठीक है। कोरोना के टाइम में भी ऐसा नहीं हुआ था कि मार्केट बिल्कुल एकदम ऐसे ऐसे गिर रहा, बिल्कुल भी ऐसा कभी नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? देखिए, जब मार्केट गिर रहा है, ठीक है, तो कभी कोई कोई ठीक है, कोरोना में बहुत सारे बायर्स नहीं आते होंगे, बहुत कम बायर्स आते होंगे, लेकिन यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग तो आएगी ना, ठीक है। अब यहाँ से कोई लेकर जा रहा है तो वो प्रॉफिट बुक तो करेगा, अब प्रॉफिट बुकिंग की वजह से थोड़ा सा मार्केट पुल बैक लेता है, फिर नीचे आता है, फिर प्रॉफिट बुकिंग आता है, तो ये चीज़ें चलती रहेगी, चाहे कोई भी टाइम हो, कोरोना का टाइम हो, चाहे कितनी भी बड़ी गिरावट आ जाए, मार्केट जो प्राइस मूव करेगा वो इसी तरह से करेगा। हम इसी को price action कहते हैं। price action में मेन चीज होता है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस। आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को फाइंड करना आना चाहिए। अगर आप सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को फाइंड करना सीख गए तो इसका मतलब है कि आप price action सीख गए। ठीक है, ट्रेडिंग शॉर्ट भाई आप खुद को एक बार म्यूट कर लीजिएगा, ऐसे मैं कर दिया, चलिए म्यूट कर दिया भाई। ठीक है, तो यहाँ पे इसी को price action कहते हैं। आपको सपोर्ट है, यहाँ पे कितने लोग हैं जिनको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को फाइंड करना आता है? कितने लोग हैं जो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को फाइंड कर पाते हैं बिल्कुल अच्छे तरीके से?
सर मैं हूँ।
यस.
सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को बिल्कुल अच्छे से फाइंड कर पाते हैं।
Yes sir.
Yes sir.
चलिए बस दो ही लोग हैं या फिर सभी लोगों को सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस फाइंड करने आता है?
आता है सर।
चलिए सेंटी किंग भाई सभी लोगों को आता है। देखिए तो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को अगर आप फाइंड करना सीख गए, इसका मतलब है कि आप price action सीख गए। price action जो होता है बिल्कुल सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस पे काम करता है। सपोर्ट का क्या मतलब हुआ? सपोर्ट का मतलब हुआ कि जहां पे प्राइस जा करके बार बार रुक रहा है वो हमारे लिए सपोर्ट होगा, एंड जहां से मार्केट नीचे से जा रहा है, जहां पे मार्केट रुक रहा है वो हमारे लिए रेजिस्टेंस होगा। यही सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ढूंढने का सबसे बेहतरीन तरीका यही है कि जहां पे प्राइस जा करके बार बार सपोर्ट लिया है वो हमारे लिए सपोर्ट होगा, एंड जहां पे प्राइस बार बार जा करके रेजिस्टेंस लिया है वो हमारे लिए रेजिस्टेंस होगा। ये बहुत ही बेहतरीन तरीका है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को फाइंड करने का। ठीक है, तो जैसे ही देखिए अब यहाँ पे सपोर्ट था, जो कि हम इस सपोर्ट को बना के भी रखे थे हम अपने लाइव में, ये हमारे लिए सपोर्ट था। ठीक है, अब ये सपोर्ट ब्रेक हुआ। ठीक है, अब ये सपोर्ट ब्रेक हुआ, क्या हुआ? देखिए मैंने हमेशा क्या बताया है price action के बारे में ही, ये भी, ये चीजें भी price action में ही आता है कि जब भी मार्केट में डाउन ट्रेंड चले, जब भी मार्केट में डाउन ट्रेंड चले, आपको सपोर्ट नहीं ढूंढना है, आपको रेजिस्टेंस ढूंढना है भाई। ये चीजें एकदम बिल्कुल अच्छे से सुनिएगा सभी लोग, जो लोग ट्रेडिंग अभी कर रहे हैं वो सभी लोग अच्छे से सुनिएगा। जब भी मार्केट में डाउन ट्रेंड चले आपको सपोर्ट नहीं फाइंड करना है, आपको रेजिस्टेंस फाइंड करना है कि मार्केट रेजिस्टेंस कहाँ से लेगा, एंड यहाँ पे आपको पुट लेना है।
सपोर्ट को मार्केट ऐसे ही ब्रेक कर देगा, ऐसे ही ब्रेक कर देगा, आपको यहाँ पे एंट्री लेने का मौका ही नहीं देगा मार्केट। आप सोचेंगे कि इसका ब्रेकडाउन करेगा, कैंडल क्लोज करेगा तो मैं लूंगा, और यहाँ पे कैंडल क्लोज करेगा, यहाँ आके आप यहाँ पे एंट्री नहीं ले पाएंगे। लेकिन जब भी आप रेजिस्टेंस को फाइंड करेंगे, ठीक है, जब भी मार्केट में डाउन ट्रेंड चलता रहे आपको रेजिस्टेंस को फाइंड करना है, और यहाँ पे रेजिस्टेंस फाइंड करेंगे एंड यहाँ पे पुट लेंगे एंड आपका ये वाला टारगेट होना चाहिए पहला, एंड सेकंड टारगेट इसका नीचे का होना चाहिए। जैसा कि अभी आपको पता ही होगा मार्केट में काफी अच्छे दिनों से डाउन ट्रेंड चल रहा है, तो इस चीज का आप फायदा उठा सकते हैं। आपको हमेशा रेजिस्टेंस फाइंड करना है, जैसा कि आज हमने किया, हमने रेजिस्टेंस फाइंड किया यहाँ पे, ठीक है, आज हमने यहाँ पे रेजिस्टेंस फाइंड किया, ये वाला रेजिस्टेंस फाइंड किया। हमने सपोर्ट क्यों नहीं फाइंड किया? हमने सपोर्ट इसलिए नहीं फाइंड किया, क्यों? क्योंकि मार्केट में डाउन ट्रेंड चल रहा है। क्यों? ये सपोर्ट था, ये सपोर्ट था, बट हमने ये सपोर्ट क्यों नहीं फाइंड किया? हमने ये फाइंड किया था बट हमने इस पे काम क्यों नहीं किया? क्योंकि मार्केट में डाउन ट्रेंड चल रहा था, तो इसीलिए हमने रेजिस्टेंस को फाइंड किया सबसे पहले एंड यहाँ पे पुट लिया भाई, यहाँ पे पुट लिया एंड मार्केट का देख लीजिए। तो जब भी मार्केट में डाउन ट्रेंड चले आपको रेजिस्टेंस फाइंड करना है, ठीक है, एंड रेजिस्टेंस पे सेलिंग करना है। सपोर्ट को ऐसे ही ब्रेक करेगा मार्केट, ऐसे आपको वहां पे प्रॉफिट बुकिंग की सोचनी है, ना कि वहां पे एंट्री आपको लेना है, ठीक है। एंड यहाँ पे भी हमने लिया तो वही चीजों का यूज किया, रेजिस्टेंस का यूज किया। हमने क्या किया, मार्केट में रेजिस्टेंस को फाइंड किया कि भाई ये वाला काफी अच्छा रेजिस्टेंस का काम कर सकता है। क्यों? क्योंकि मार्केट में डाउन ट्रेंड चल रहा है तो ये रेजिस्टेंस का काम कर सकता है। एंड हमने यहाँ पर भी उसी तरीके से ट्रेड लिया, रेजिस्टेंस को फाइंड किया, ठीक है। एक चीज और मैं बताता हूँ, जब भी मार्केट में आपका अप ट्रेंड चल रहा होगा वहां पे आपका सपोर्ट काम करेगा, रेजिस्टेंस नहीं। वहां पे आपको सपोर्ट फाइंड करना है, रेजिस्टेंस को ऐसे ही ब्रेकआउट कर देगा। जब भी मार्केट में अप ट्रेंड चलेगा रेजिस्टेंस को ऐसे ही ब्रेकआउट कर देगा, आपको वहां पे सपोर्ट को फाइंड करना है, यहाँ पे कॉल बाइंग करना है। आपको हमेशा यहाँ पे सपोर्ट बाइंग करना है कि कहाँ पे सपोर्ट है एंड सपोर्ट को फाइंड करके वहां पे कॉल बाइंग करना है बस। आपको रेजिस्टेंस, अगर रेजिस्टेंस पे बाइंग भी कर रहे हैं तो वहां पे आपको क्या करना है, छोटी क्वांटिटी के साथ ट्रेड करना है, ठीक है। छोटी, अगर आप रिवर्स ट्रेड भी कर रहे हैं, मार्केट का ट्रेंड अप है लेकिन आप बहुत ज़्यादा चाह रहे हैं कि मैं रिवर्स ट्रेड करूं, तो वहां पे आपकी क्वांटिटी छोटी होनी चाहिए। मार्केट में अगर आपको पैसा बनाना है तो आपको ये चीज़ें सीखना पड़ेगा कि कब हमारी क्वांटिटी बड़ी होनी चाहिए, कब हमारी क्वांटिटी छोटी होनी चाहिए, कब हमारी क्वांटिटी नॉर्मल होनी चाहिए। इसी चीज़ के बारे में अगर आप ये सब सारी चीज़ें जानेंगे तो आप समझ पाएंगे। जब भी मार्केट में डाउन ट्रेंड चलता रहे, ठीक है, और हम यहाँ पे अगर कॉल लेते तो यहाँ पे हमारी क्वांटिटी कम होनी चाहिए, ठीक है। क्वांटिटी बिल्कुल आपको थर्टी परसेंट क्वांटिटी लेना है, फोर्टी परसेंट या फिर ट्वेंटी परसेंट क्वांटिटी लेना है। लेकिन जब भी मार्केट में डाउन ट्रेंड चलता रहे और हमें पुट ले रहे हैं तो वहां पे आप नॉर्मल क्वांटिटी के साथ ले, ट्रेड ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जितने क्वांटिटी के साथ आप ट्रेड लेते हैं उतनी क्वांटिटी के साथ ट्रेड ले सकते हैं। जब भी मार्केट में अप ट्रेंड चलता रहे और आपको पुट बाइंग करना हो तो वहां पे आपको क्या करना है, वहां पे आपको क्वांटिटी को कम कर देना है। लेकिन जब भी कॉल बाइंग करना हो सपोर्ट पे तो आप वहां पे क्वांटिटी को आपको नॉर्मल रखना है, ठीक है। यहाँ पे क्वांटिटी के बारे में बता रहा हूँ कि कब आपको क्वांटिटी ज़्यादा रखनी है, कब आपको क्वांटिटी कम रखनी है, ठीक है। और एक चीज़ और, पोजीशन साइजिंग जो होता है, जब भी आपका स्टॉप लॉस बड़ा बने वहां पे क्वांटिटी को कम कर दीजिए, एंड जब भी आपका स्टॉप लॉस छोटा बने वहां पे आप अपनी क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं। इस चीज का फॉलो करके काफी अच्छा प्रॉफिट बना सकते हैं। एंड सेकंड चीज, जब भी मार्केट साइडवेज रहे, ठीक है, जब भी मार्केट साइडवेज रहेगा तो आपका सपोर्ट भी काम करेगा एंड आपका रेजिस्टेंस भी काम करेगा। मार्केट रेजिस्टेंस पे जाएगा उसको सेलिंग आएगा एंड सपोर्ट पे जाएगा उसको बाइंग आएगा। जब भी मार्केट साइडवेज रहेगा तो सबसे पहले आपको ये पहचानना आना चाहिए कि मार्केट कब साइडवेज है, मार्केट में कब अप ट्रेंड चल रहा है, मार्केट में कब डाउन ट्रेंड चल रहा है, मार्केट में कब अप ट्रेंड चल रहा है, कब साइडवेज है, ये सारी चीजों को आपको पहचानना आना चाहिए। तो किनको किनको पहचानने आता है कि मार्केट कब डाउन ट्रेंड में चल रहा है, कब अप ट्रेंड में चल रहा है और कब साइडवेज चल रहा है, बताइएगा किनको किनको ये सब सारी चीजें आता है।
पूरा।
क्या बोल रहे हैं?
सर तीन Month हो गए हैं सर, अब अच्छे से समझ गया सर मैं कि कब साइडवेज हो रहा है, कब अप ट्रेंड चल रहा है, कब डाउन ट्रेंड चल रहा है सर।
Yes sir.
किनको किनको अभी भी नहीं पता है कि कब ट्रेंड चेंज हुआ, कब कैसे ट्रेंड, हमें ट्रेंड कैसे पता करें, किनको किनको नहीं आता है। क्यों कोई है यहाँ पे जिनको नहीं आता है ट्रेंड को पता करना कि मार्केट में कौन सा ट्रेंड चल रहा है? आता है तब तो ठीक है, कोई बात नहीं, बहुत ही अच्छी बात है, आपको आता है। लेकिन किनको किनको नहीं आता है मैं ये पूछना चाह रहा हूँ।
जिनको नहीं आ रहा है वो नहीं बोलेगा।
नहीं सर, थोड़ा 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 डाउट था सर, बट अभी क्लियर हो गया सर। वो मेरा डाउट था इस पे सर, बट अभी जो है ना सर वो क्लियर हो गया मेरा।
हाँ, थोड़ा सा और अच्छे से क्लियर कर देते हैं। देखिए, पूछने में घबराइएगा नहीं, पूछने में शर्माइएगा नहीं।
नहीं सर, वो शर्माएंगे क्यों सर?
आपको कभी भी डॉक्टर से, आपको
नहीं आता तो फिर नहीं आता है सर, सीधा।
ठीक है, आपको कभी डॉक्टर से, मास्टर से, ये दो तीन चीजों हैं जिससे आपको ना कभी घबराना चाहिए और ना कभी शर्माना चाहिए, ठीक है। अगर आप ये सब सारी चीजों में शर्माएंगे, घबराएंगे तो फिर आप पीछे जा जाएंगे। तो देखिए, मैं आपको थोड़ा सा ट्रेंड के बारे में बता देता हूं कि हम ट्रेंड को कैसे पता कर सकते हैं। तो चलिए हम आ जाते हैं चार्ट पे और हम आपको बताते हैं। तो ट्रेंड को पता करने का सिंपल सा लॉजिक है, हम 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर आएंगे, ठीक है। हम आपको बिल्कुल अच्छे से एकदम लॉजिक के साथ, एकदम एग्जाम्पल के साथ बताते हैं। देखिए, हम, हम 15 मिनट पर आएंगे एंड थोड़ा सा चार्ट को जूम आउट करेंगे, ठीक है, जूम इन करेंगे, ठीक है, इस तरह से, ठीक है। एंड हम देखेंगे कुछ दिन पहले क्या चल रहा था, मार्केट ने क्या कर रहा था, नए हाई नए हाई, यहाँ पे तो साइडवेज टाइप का है, ठीक है। फिर क्या चला मार्केट में, इस तरह से नया हाई बनना शुरू हुआ, लो बनना शुरू हुआ, नया हाई बनना शुरू हुआ, लो, एंड हाई, हायर हाई, यहाँ पे हाई बना, लो बना, फिर हाई बना, फिर हाई बना, फिर लो बना, इस तरह से चल रहा था। इसका मतलब क्या हुआ, जब भी मार्केट इस तरह से चले तो इसका मतलब है नया हाई बनाते जाए और लो शिफ्ट होता हुआ जाए, इसका मतलब है कि मार्केट में अप ट्रेंड चल रहा है, ठीक है। लेकिन जब भी मार्केट क्या करे, इस तरह से देखिए डबल टॉप बना है, तो बिल्कुल टॉप पे मार्केट ने डबल टॉप बनाया है कुछ इस तरह से, एंड मार्केट ने लो बनाया, फिर एक हाई, थोड़ा सा ये हाई ब्रेक नहीं हुआ बट ये लो वाला ब्रेक हो गया, ये लो ब्रेक हो गया, इसका मतलब है कि मार्केट में ट्रेंड जो है वो चेंज हो चुका है। एंड ये देखिए फिर मार्केट ने एक लो बनाया, फिर उसके हाई बनाए यहाँ पे, फिर लो बनाया एंड फिर हाई बना के फिर नीचे आया। इसका मतलब क्या हुआ कि मार्केट में डाउन ट्रेंड चालू होगा। तो इस तरह से हम ट्रेंड को पहचान सकते हैं। एंड मार्केट जब भी एक रेंज में हो, इसका मतलब है कि मार्केट साइडवेज है। तो अभी क्लियर हो गया कि ट्रेंड को कैसे पहचानते हैं हम लोग। हाँ, तो इस तरह से हम लोग ट्रेंड को पहचानते हैं। एंड हमेशा जब भी मार्केट में डाउन ट्रेंड चले वहां पे आपको रेजिस्टेंस को फाइंड करना है एंड रेजिस्टेंस पे आपको सेलिंग करना है। एंड जब भी मार्केट में अप ट्रेंड चले, इस बात को एकदम अच्छे से अपने दिमाग में बैठा लीजिएगा भाई लोग, ये बहुत ही अच्छी टेक्निक है जिससे आप काफ़ी अच्छा प्रॉफिट बना सकते हैं। आपको रेजिस्टेंस फाइंड करना है जब भी मार्केट में डाउन ट्रेंड चलेगा, सपोर्ट फाइंड करना है जब भी मार्केट में अप ट्रेंड चलेगा, एंड जब भी मार्केट साइडवेज हो वहां पे आपको क्वांटिटी को कम कर देना है एंड वहां पे आपको रेजिस्टेंस पे सेलिंग करना है एंड सपोर्ट पे बाइंग करना है। ये सब सारी चीजें किनको किनको एकदम अच्छे से समझ आ गया एंड कल से ये सार, सारी चीजों को फॉलो करने वाले। ये इतना अच्छा रूल है ना जिसे फॉलो करके आप काफी अच्छा प्रॉफिट बना सकते हैं। ये जो रूल है काफी अच्छा रूल है भाई। देखो अगर मार्केट में सेलिंग चल रहा है, ठीक है, मार्केट में सेलिंग चल रहा है, मार्केट में सेलिंग है, मार्केट में सेलर्स बैठे हुए, मैं बहुत ही अच्छे से एग्जांपल दे करके बताता हूँ। मार्केट में सेलिंग चल रहा है, ठीक है, और अगर यहाँ पे गया, ये मार्केट में सेलर्स है, सेलर्स बैठे हुए यहाँ पे, बहुत ही बड़े बड़े ऑपरेटर्स यहाँ पे सेलर्स बैठे हुए, और अगर मार्केट ऊपर गया तो इनको क्या मिला, इनको तो डिस्काउंट मिला ना भाई। अब कोई यहाँ पे मिल रहा था सौ रुपये का प्रीमियम, अब मार्केट यहाँ पे ऊपर गया तो इनको अस्सी रुपये पर मिलने लगा, तो ये भाई अस्सी रुपये पे फिर से खरीद लेंगे, है ना, इनको तो डिस्काउंट मिल गया। तो जब भी मार्केट में डाउन ट्रेंड चलता है ना और मार्केट अगर ऊपर जाता है ना, तो सेलर्स लोग क्या सोचते हैं, भाई डिस्काउंट मिल रहा है जल्दी से खरीद लो पुट, जल्दी से मार्केट को सेल कर दो, डिस्काउंट मिल रहा है। तो ये चीजें होती है जब भी मार्केट में अप ट्रेंड चल रहा हो, ठीक है, जब भी मार्केट में कुछ इस तरह से अप ट्रेंड चलेगा तो नीचे आएगा, इसका मतलब है कि कॉल का प्रीमियम घटेगा, घटेगा इसका मतलब बायर्स क्या सोचते हैं कि भाई डिस्काउंट मिल रहा है जल्दी से बाइंग करो यहाँ पे, और बाइंग करके मार्केट को फिर से अगेन ऊपर ले जाते हैं। तो मार्केट में क्या मिलता है, डिस्काउंट मिलता है। तो जब अब जब भी हमें डिस्काउंट मिलेगा तो क्यों नहीं हम बाइंग करेंगे। कोई भी चीज पर अगर सौ रुपये का कोई चीज है अगर वो मुझे कोई अस्सी रुपये में दे रहा है तो हम क्यों नहीं उसे बाइंग करेंगे, है ना, जबकि उस चीज़ का हमें ज़रूरत है। अब जो सेलर्स है उसको इस चीज़ का तो ज़रूरत है ना कि मार्केट नीचे गिरे, तो वो लोग क्या करेंगे, डिस्काउंट में बाइंग करेंगे और इसी तरह से मार्केट इस तरह से मूव करता है। इसी वजह से इसी वजह से मार्केट कुछ इस तरह से मूव करता है। ठीक है, समझ गए भाई, समझ आ गया सभी को। तो price action के बारे में ये तो छोटा सा एक पार्ट था, टुकड़ा था, इसे हम बहुत ही डिटेल में और भी डिटेल में हम आपको समझाए हैं, पहले की क्लास में बहुत ही अच्छे से समझाए हैं और इस क्लास में भी हम आपको बहुत ही अच्छे से समझाने की कोशिश किए हैं। एंड price action में आपका चार्ट पैटर्न आता है, चार्ट पैटर्न, कैंडलस्टिक पैटर्न, ये सब सारी चीज़ों को सीखिए, समझिए। हमारे चैनल पे बहुत सारे वीडियो पड़ा हुआ है price action का, उस वीडियो को देखिए। एंड हम लाइव में आते हैं, उस लाइव को ज्वाइन कीजिए, जिससे कि आपका price action काफ़ी अच्छे से क्लियर हो पाएगा। एंड market analysis का अगर हम वीडियो डालते हैं तो उस वीडियो को देखिए, उसमें हम price action का यूज करते हैं, price action का यूज करके हम आपको बताते हैं, जिससे कि आपको काफ़ी अच्छे से समझ आएगा। तो चलिए सभी लोग लाइव में आइएगा एंड आई होप सभी लोगों को समझ आ गया होगा। और आज का क्लास हम लोग यहीं पे एंड करते हैं, ठीक है।